मेडिकल को लेकर बहुत ही बड़ा सवाल मेरे बीच में आया है मुझे तीन-चार दिन पहले एक मैसिज मिला है एक मैडम का और ब्याहिक इससीे मैडम इससी अीजम के समय कुछ 是ु और पॣहां उसान के और मेडिकले अंदर behavior माट सिसा i Should आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट राम है तो चैनल को सस्क्राइब कर ले गंटी को भी ओन करते तो जो भी मैं इन्फरमेशन वाली वीडियो बनाऊगा तो उसकी जो नोटिफिकेसं से आपके बीच में फर्स्ट मिल जाएगा तो बिल इस वीडियो के अंदर हम लोग पृछ डिटल्स में जानेंगे क्या फीमेल प्रीमेल निकरी को एक देटल्स में अंगे और फूरी जानकारी को रेंगे तो दोस्तो जैसे आप लोग को पता होगा कि गमका मेडिकल्स जो होता है एक रिजिस्टर सेंटर पे होता है जो गल्फ कंट्री का जो मेडिकल सेंटर होता है वहां का जब मेडिकल रिपोर्ट जो फिट का रिपोर्ट होता है जब भी मिलता है तब ही आप माने जाते हैं कि आ प्राच होती है बहुत सारा टेस्ट होता है जिसके अंदर मेडिकल में फेल भी हो जाते हैं बहुत सारे लोग तो कुछ इस तरीके से भी फीमेल का भी गमका मेडिकल होता है जैसे अगर मेल कोई है गमका मेडिकल कराने के लिए जाता है तो उसमें उनको चेस्ट का जांच होत उसके बाद ब्लेड का टेस्ट होता है कफिंग टेस्ट होता है मलेरिया मैक्रोफलेरिया या मतलब और भी बहुत सारे जो चीजें हैं पुरा चीजों का टेस्ट करने के बाद जब वह 100% फिट पाए जाते हैं तब उनके मेडिकल रिपोर्ट के उपर उनको इस टाम लगा जा होता है तो female का medical होता है तो क्या मेल डॉक्टर छुक करते हैं तो दोस्तों मैं लोगों बताना चाहूंगा فیمل का acceptable medicals जब होता है थो उनके लिए different doctor होते हैं उनके लिए male doctor नहीं होते उनके लिए female doctor होते हैं जिस तरीके से male doctor का जाच होता है जिस medical में इसी तरीके से female का भी जाच होता है तो same 'll होई procedure होता है उनके लिए joh doctor is होए ुहाँ पर female doctor रहेंगे तो पुरी तरीके जो प्रोसेजर, मेल के लिए रहेगा उसी तरीके से female का भी जाच होता है. पूरा ATOG उनका भी चेक अपप होएगा, जब तक medical में outfit नहीं होएंगे, तब तक abroad नहीं आपाएंगे. तो कुछ फीमेल्स ऐसे भी होती जो सोचती है कि मुझे विदेश में जाके काम करना चाहिए और मुझे अच्छा पैसा कमाना है तो अब रोड में आके काम करने के लिए मतलब प्लानिंग करती है तो उनका भी जाच होता है तो इस चीजों को आप ध्यान रखिए और नॉर्म के लिए जिसे आप विजीटिंग वीजा या फैमिली वीजा या कई घूमने टूरिस के लिए आप जाते हो तो उनमें गमका मेडिकल की रिक्वार्मेंट नहीं होता है तो आई होप जो मैडम का सवाल था तो आप उनका डाउट के लिए रोगया होएगा तो मैं आपको ही इस एक बताना चाहूंगा कि आप अगर फीमड से अगर आप सोच रही हैं कि अब डोड में आकर काम करना है आपको जाप करना है तो आपको गमका मेडिकल कराना पड़ेगा सेम प्रोसेजर है तो गमका मेडिकल कराने से पहले कुछ प्रोसीजर को आप फोलो करिए कुछ चीजे जो मतलब गमका मेडिकल के अंदर जाने से पहले मतलब होट वाटर अपने आपको मतलब अगर कफिंग प्रॉलम्स है तो पहले से सिरफ और पीके पुरा सही कर लेजिए अगर कुछ चीज क प्रॉल्म उसके अंदर मिल गया तो आपका जो medical होता है वह unfit हो जाता है तो आपके लिए आगेचल के problem हो जाता है I hope जो doubts आप लोगो का रहा होए गा कि female को लेकर क्या female को गमका मेडी कल चेक उप होता है तो आपका doubt क्लियर हो गया होएगा तो female का भी medical वेहिकल चेक अप होता है अगर चैनल पर फर्स टाम है तो आप चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दो गंटी को भी उन कर दो ऐसी इंफोमेशन वीडियो देखने के लिए